तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम आपको कूलर में regulator कनेक्शन करना बताएंगे। फ्रेंड्स आपके पास किसी भी टाइप का कूलर है, अगर आपके कूलर में रोटरी स्विच लगा है या आपके कूलर में वन वे स्विच लगा है, तो फ्रेंड्स आप इस रोटरी स्विच और वन वे स्विच के बदले regulator कैसे लगाएंगे। फ्रेंड्स जब आप रोटरी स्विच या वन वे स्विच से अपने सिंगल स्पीड मोटर को चलाते हैं तो जो आपका दो तार वाला मोटर होता है उसका स्पीड इस रोटरी स्विच या स्विच से कंट्रोल नहीं होता है, वो एक ही स्पीड में चलता है। वही फ्रेंड्स अगर आप उस दो तार वाले मोटर में इस regulator को लगाइएगा तो इससे क्या होगा, आप अपने मोटर का स्पीड इस regulator से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस regulator का कनेक्शन हम कूलर में कैसे करते हैं और कैसे आप इस स्विच को रिमूव करके इस जगह पे इस regulator को लगाइएगा, सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। साथ ही फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल्स पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल को क्लिक कर लीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाले सारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
फ्रेंड्स ये
जो हमारा कूलर है, इस कूलर में तीन रोटरी स्विच लगा हुआ है, जो कि एक स्विंग मोटर के लिए, एक स्पीड मोटर के लिए, एक हमारा वाटर पंप के लिए है। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो हमारा ये तीनों रोटरी स्विच है, तो इसमें से जो हमारा फैन मोटर का रोटरी स्विच है, इसी रोटरी स्विच के बदले हमको यहाँ पे regulator कनेक्शन करना है, क्योंकि फ्रेंड जो आपका ये regulator होता है इसको आपको फैन मोटर में ही लगाना होता है। जो आपका स्विंग मोटर वाटर पंप होता है इसमें आपको इसका कनेक्शन नहीं करना होता है। तो फ्रेंड जो इस दोनों रोटरी स्विच का कनेक्शन रहेगा इसको आपको कुछ भी नहीं करना है, इस कनेक्शन को ऐसे ही रहने देना है। वही फ्रेंड देखिए जो आपका ये फैन मोटर का रोटरी स्विच रहेगा, इसमें फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इस रोटरी स्विच में यहाँ पे एल लिखा हुआ है, यहाँ पे एक नंबर लिखा है, यहाँ पे दो नंबर, यहाँ पे तीन नंबर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होता है, देखिए जो हमारा ये रोटरी स्विच का एल नंबर वाला पॉइंट होता है, यहाँ पे हमारा पावर सप्लाई आता है, और जो हमारा एक नंबर का पॉइंट है इसमें हमको मोटर का एक वायर कनेक्शन करना होता है, और यहीं से फ्रेंड देखिए एक छोटा सा लूप लगा के एक नंबर और तीन नंबर वाले पॉइंट को यहाँ पे कनेक्शन करना होता है। फ्रेंड्स अगर आप इस कूलर का कनेक्शन रोटरी स्विच के साथ करना नहीं जानते तो हमने इसके ऊपर भी प्रॉपर वीडियो बनाया है, वीडियो आपको ऊपर आई बटन मिल जाएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वहां पे देख लीजिएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो हमारा ये कूलर है, इस कूलर का जो फैन मोटर है उस फैन मोटर से यहाँ पे दो वायर बाहर निकला है। तो एक वायर हमारा यहाँ पे रोटरी स्विच में कनेक्शन है, और जो हमारा इसका दूसरा वायर है वो यहाँ पे देखिए हमारा जो पावर सप्लाई का न्यूट्रल वाला वायर है उसमें कनेक्शन है, उसी के साथ स्विंग मोटर और वाटर पंप का भी वायर कनेक्शन है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, इस ज्वाइंट के साथ कुछ भी नहीं करना है, इसको ऐसे ही रहने देना है। यहाँ पे देखिए जो आपका ये रोटरी स्विच का एल वाला पॉइंट है, यहाँ पे फ्रेंड जो आपका ये सप्लाई का दो वायर लगा हुआ है जो कि लूपिंग का है, इसको आपको क्या करना है, यहाँ से रिमूव कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे चलिए हम क्या कर रहे हैं, अपने इन दोनों वायर को यहाँ पे खोल ले रहे हैं। खोलने के बाद फ्रेंड्स अब देखिए जो आपका ये regulator रहेगा, इस regulator में यहाँ पे दो वायर है। तो फ्रेंड्स आप इन दोनों वायर में से किसी भी एक वायर में आपको क्या करना है, जो आपका ये पावर सप्लाई का दो वायर रहेगा इसको यहाँ पे जोड़ देना है। यहाँ पे देखिए हम क्या कर रहे हैं, जो हमारा यहाँ पे सप्लाई का वायर है इसको हम यहाँ पे जोड़ दे रहे हैं, और जोड़ने के बाद इस ज्वाइंट में टेप को लगा देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने ज्वाइंट पे अच्छा से टेप को लगा दिया है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जो आपका रोटरी स्विच का एल वाला पॉइंट रहेगा जिसमें कि आपका सप्लाई वायर कनेक्शन रहेगा, उसको आपको खोल के regulator के एक वायर में जोड़ देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो आपका ये रोटरी स्विच का एक नंबर वाला पॉइंट है जिसमें आपका फैन मोटर का दूसरा वायर कनेक्शन है, इसको फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ से खोल देना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमने क्या किया, फैन मोटर का दूसरा वायर यहाँ पे खोल लिया है। खोलने के बाद फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, देखिए जो आपका ये regulator का दूसरा वायर रहेगा, जैसे कि आपने एक वायर में पावर सप्लाई दे दिया और जो आपका ये दूसरा वायर है इसमें आपको क्या करना है, जो आपका फैन मोटर का ये दूसरा वायर है इसको क्या करना है, यहाँ पे कनेक्शन कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे चलिए हम इसको कनेक्शन कर ले रहे हैं। करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, इस ज्वाइंट में भी अच्छा से टेप को लगा देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो हमारा regulator का दोनों वायर था, इन दोनों वायर में हमने क्या किया है, एक में पावर सप्लाई दे दिया है और जो हमारा दूसरा वाला वायर था इसमें हम मोटर का कनेक्शन कर दिए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो हमारा ये रोटरी स्विच था वो यहाँ पे रोटरी स्विच अब आइडल हो गया है। ओनली हमारा स्विंग मोटर के लिए और पंप के लिए यहाँ पे रोटरी स्विच काम करेगा और जो हमारा कूलर का फैन मोटर है वो हमारा regulator से ऑपरेट होगा। वही फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बता देता हूँ, अगर आपके कूलर में वन वे स्विच लगा हुआ है और आप इस स्विच को हटा के regulator लगा रहे हैं तो वहाँ पे आपको क्या करना है, जो इस स्विच के नीचे वाले पॉइंट में सप्लाई कनेक्शन रहेगा उसको यहाँ से खोल के क्या करना है, regulator के एक वायर में कनेक्शन कर देना है और जो आपके ऊपर वाले पॉइंट में मोटर का वायर कनेक्शन होगा उसको क्या करना है, यहाँ से खोल के जो आपका regulator का दूसरा वायर रहेगा उसके साथ क्या करना है, मोटर के उस दूसरे वायर को कनेक्शन कर लेना है। तो फ्रेंड्स इससे क्या होगा, जो आपका कूलर मोटर होगा वो इस regulator से काम करने लगेगा। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे regulator कनेक्शन करना समझ गए होंगे। अब फ्रेंड्स मैं आपको इस कूलर को चालू करके दिखा देता हूँ कि जो हमने ये regulator कनेक्शन किया है ये regulator प्रॉपर काम कर रहा है कि नहीं। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इस regulator में एक से लेकर चार तक स्पीड दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इसको हम एक पे लगा रहे हैं तो हमारा मोटर धीरे धीरे घूम रहा है, वहीं देखिए दो पे लगा रहा है तो थोड़ा सा और इसका स्पीड बढ़ जा रहा है। फिर इसको यहाँ पे देखिए हम तीन पे सेलेक्ट कर रहे हैं तो हमारा कूलर का स्पीड थोड़ा और ज़्यादा बढ़ जा रहा है और जब इसको हम यहाँ पे चार पे सेलेक्ट कर रहे हैं तो जो हमारा ये कूलर है वो यहाँ पे फुल स्पीड में रन हो रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा कूलर यहाँ पे फुल स्पीड में चल रहा है चार नंबर पे, और फिर यहाँ पे हम तीन नंबर से कम करेंगे तो कम हो जाएगा, फिर दो नंबर पे और कम होगा, एक नंबर पे कम होगा और यहाँ पे आके ये बंद हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जो हमारा ये regulator है वो इस कूलर में बराबर काम कर रहा है। तो फ्रेंड्स आपको अपने कूलर में regulator का कनेक्शन ऐसे ही कर लेना है जैसे कि मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताया हूँ। उम्मीद है फ्रेंड्स आप इस वीडियो को समझ गए होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, अगर आप इस कनेक्शन को कहीं पे नहीं समझ पाए, अगर आप हमसे कुछ पूछना भी चाहते हैं तो आप हमको कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका जरूर हेल्प करूंगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।